आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है क्या question, which of the following is not an allotropic form of carbon. ठीक है, कौन सा जो है allotropic फॉर्म carbon का नहीं है, ये हमको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं carbon has three allotropic form, ठीक है, carbon has three allotropic form, ठीक है, तो तीन allotropic फॉर्म्स जो है इसके पास होते हैं carbon के पास, और वो कौन-कौन से होते हैं, तीनों allotropic फॉर्म जो है, पहला हो गया ग्रेफाइट, ठीक है, जो आपका हेक्सागोनल जो है ये आपकी ज्योमेट्री होती है, एरेज जो है आपको देखने को मिलते हैं, और ये आपका जो है आ, क्या होता है यहाँ पर ग्रेफाइट हो जाएगा। दूसरा जो हो जाएगा डायमंड, डायमंड जो है आपका यहाँ पर क्या होता है, ये हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, ठीक है, और इसके बाद आता है C सिक्सटी, ठीक है, जिसको बोलते हैं बकमिंस्टर फुलरेंस, ठीक है, इसको बोलते हैं बकमिंस्टर, बकमिंस्टर फुलरेंस, ठीक है, तो इसी को जो है फुलरेंस भी बोला जाता है। तो carbon has three allotropes, graphite, diamond and Buckminster fullerenes और फुलरेंस, ठीक है, तो ये तीनों जो हैं ये आपके क्या है, ये carbon के allotropic फॉर्म है, और ये ऑप्शन में नन ऑफ these दिया जा रहा है। कौन आपका यहाँ पर allotropic फॉर्म नहीं है, तो इसलिए जो अकॉर्डिंग टू अप्रोप्रिएट आंसर जो होना चाहिए वो ऑप्शन नंबर डी हो जाना चाहिए, क्योंकि बाकी तो सभी ऑप्शन नंबर डी में कुछ दिया नहीं जा रहा, तो यही जो है इसका क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ठीक, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।